हाय डियर फ्रेंड, आप सभी देख रहे हैं Soil Mechanics और Soil Mechanics में आज हम पढ़ने वाले हैं consistency limit। ठीक है, consistency limit क्या होते हैं, उससे जुड़े हुए जो पॉइंट हैं उसके बारे में भी मैं बताऊंगा। ठीक है, consistency limit को किसने डिफाइन किया था इसके बारे में भी मैं बताऊंगा। फिर बाद में मैं आपको आ, पूरा रिप्रेजेंट करके बताऊंगा कि liquid limit क्या होता है, ठीक है, plastic limit क्या होता है, shrinkage limit क्या होता है। इन सभी पॉइंटों को मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। वीडियो देखने से पहले अपने जो फ्रेंड है, दोस्त हैं, उनको शेयर कर लो, ठीक है, उनको शेयर कर लो। और रिक्वेस्ट है कि वीडियो अगर अच्छे लग रहे हैं तो एक लाइक ज़रूर कर दो। ठीक है, चलिए consistency limit के बारे में बता देता हूँ। Consistency limit क्या होती है। ठीक है, consistency limit के बारे में यहाँ पर अब ऊपर ही पॉइंट को आप देख सकते हैं कि यहाँ ऊपर मैंने लिखा है the water content at which the soil change from one state to other are known as consistency limit. देखो स्टेट की बात कर रहा है, स्टेट कौन कौन से होते हैं? सॉलिड होता है, ठीक है, लिक्विड होता है और गैस होता है। ठीक है, ये तीन स्टेट हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो इतना वाटर कंटेंट जिसमें सॉइल जो है, अब सॉइल किस फॉर्म में होगा, पहले स्टार्टिंग में ड्राई सॉइल होगा तो सॉलिड के फॉर्म में होगा। ठीक है, अब सॉलिड से लिक्विड होगा, गैस में तो जाएगा नहीं। ठीक है, सॉलिड से, क्योंकि सॉइल की बात कर रहे हैं, किसी और मटेरियल की बात कर नहीं रहे, तो सॉलिड से लिक्विड के फॉर्म में कब जाएगा, जब उसकी वाटर की मात्रा बढ़ाएंगे। ठीक है, तो जितने वाटर में ये सॉलिड जो है, सॉइल जो सॉलिड सॉइल है वो लिक्विड फॉर्म में हो जाए, उस वाटर कंटेंट को ही बोला जाता है consistency limit. मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा कि consistency limit क्या होती है, कि इतना पानी उसमें डाला जाए सॉइल में कि वो अपनी स्टेट को चेंज कर दे, जो सॉलिड था वो लिक्विड स्टेट में आ जाए, तो उस वाटर कंटेंट को ही बोला जाता है consistency limit. ठीक है, पॉइंट समझ में आ गया होगा, वही पॉइंट को मैंने वहाँ पे लिखा है, the water content at which the soil change from one state to other are known as consistency limit, और उसी को अटरबर्ग लिमिट भी बोला जाता है। अटरबर्ग लिमिट ये साइंटिस्ट का नाम है, उन्हीं के नाम पे ये, क्योंकि उन्होंने ये दिया था consistency limit, तो अटरबर्ग भी कहते हैं। ठीक है, दूसरा आगे पॉइंट क्या बोला है कि consistency of a fine grain soil is physical state in which it exist. ठीक है, जिस आ, आ, इसकी बात जो कर रहा है कि अगर फाइन ग्रेन सॉइल की बात करें तो वो उसका consistency limit जो होती है, कंसिस्टेंसी जो होती है वो physical state in which it exist, जिस स्टेट में वो एग्जिस्ट करता है वही उसका कंसिस्टेंस होगा। यहाँ पे आगे बात किया है it is use to denote the degree of firmness of soil. ये डिग्री के सॉरी सॉइल के फॉर्मनेस को, के डिग्री को डिनोट करता है, डिनोट करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। Consistency of soil is indicated by such term as soft, firm, stiff और हार्ड, ठीक है। ये इंडिकेट करता है कि कंसिस्टेंसी क्या इंडिकेट करता है कि सॉइल क्या है, सॉफ्ट है, फर्म है, शिफ्ट है, स्टीफ है या हार्ड है, ठीक है, उसको ये इंडिकेट करता है। इन 1911 में अगर बात करूं, इन 1911 की बात करूं, और Swedish agriculture engineer, agriculture engineer था अटरबर्ग ने मेंशन किया था कि a fine grain soil can exist in four state, चार स्टेट में पाया जाता है। जैसे कि कौन-कौन से नेम नेमली बताया है, लिक्विड है, प्लास्टिक है, सेमी सॉलिड है और सॉलिड स्टेट है। और ये किस तरीके से है आगे मैं पॉइंट उसको समझाने वाला हूँ, ठीक है। कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल लेके भी मैं यहाँ पे समझाऊंगा कि ताकि आपका जो भी इसमें, अ, प्रॉब्लम होगा, जो नहीं समझ में आएगा वो आसानी से आपको पॉइंट समझ में आ जाएगा। देखिए अटरबर्ग ने दिया था कि चार स्टेट में, चार स्टेट में उसके, अ, जो सॉइल होते हैं, फाइन ग्रेन सॉइल होते हैं, वो एग्जिस्ट करते हैं। इसके मैंने देख रहा हूँ यहाँ पे लिक्विड दिया है, प्लास्टिक दिया है, सेमी सॉलिड और सॉलिड दिया है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, ये फिगर से आपको काफ़ी कुछ आइडिया मिल जाएगा। ये फिगर देख के आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे। ये फिगर जो ग्राफ मैंने प्लॉट किया है, ये सॉइल के वॉल्यूम और उसकी वाटर कंटेंट को लेकर रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे मैं आपको बताऊँ एक प्रैक्टिकल एग्जांपल। आप जैसे कि, अ, कोई अगर फीमेल है जो रोटी बनाते हैं, वो आटा को गूंथते हैं, तो वो कैसे, जैसे अगर मान लीजिए कि मैं आटे को लेता हूँ तो वो एक सॉइल फॉर्म में है, ठीक है। अब उसके अंदर अगर पानी डालो तो देखोगे कि उसके अंदर जो वॉइड्स रहेगा ना उसको वो फिल करेगा। इतने टाइम तक आपका वॉल्यूम चेंज नहीं होगा। देखिए इतना वाटर तक उसका वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ, यहाँ तक उसका वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ, जहाँ तक था जितना वॉल्यूम था उतना ही वॉल्यूम है, ठीक है। लेकिन जैसे ही और पानी जब बढ़ाते हैं, उसके, अ, सैचुरेशन लेवल से जब ज़्यादा बढ़ता है वाटर की वैल्यू, तो फिर उसका वॉल्यूम बढ़ के यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। वॉल्यूम बढ़ के यहाँ पे आ जाता है, उस लेवल को सेमी, उस स्टेट तक सेमी सॉलिड स्टेट होता है, ठीक है। थोड़ा और पानी हम बढ़ा देते हैं तो कैसा हो जाता है, वो चिपचिपा हो जाता है। आप देखेंगे तो वो चिपचिपा हो जाता है, चिपचिपा मतलब, अ, प्लास्टिक स्टेट में पहुंच जाता है, ठीक है। और ज़्यादा अगर पानी बढ़ा दिए तो एकदम कैसा बन जाएगा, वो लिक्विड की तरह बह जाएगा, फ्लो हो जाएगा, ऐसा तरीके का वो बन जाएगा, ठीक है। तो वो लिक्विड स्टेट में आ जाता है। तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा कि जैसे जैसे वाटर कंटेंट सॉइल में हम बढ़ाते जाते हैं वैसे वैसे उसकी वॉल्यूम क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है, और वो चार स्टेट में ऐसे कन्वर्ट हो जाता है। जैसे पहले स्टेट में सॉलिड स्टेट में था, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं, दूसरे में सेमी सॉलिड हुआ, डब्ल्यू पी तक, अ, आया, तो फिर बाद में उससे ज़्यादा, अ, वाटर, अ, जब बढ़ाए, ठीक है, इंक्रीज किए तो देखिए प्लास्टिक स्टेट में कन्वर्ट हो गया। उसके बाद और ज़्यादा अगर वाटर कर देते हैं तो लिक्विड स्टेट में आ जाता है सॉइल, ठीक है। तो इस तरीके से ये पॉइंट आपको आशा करता हूँ काफ़ी कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट थे जो मुझे समझाने थे, ये पॉइंट मुझे समझा थे। कंसिस्टेंसी लिमिट अब आपको समझ में आ गया होगा कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कन्वर्ट करने के लिए जितना पानी की ज़रूरत होती है वही कंसिस्टेंसी लिमिट होती है, ठीक है। एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है, जाने के लिए जो पानी की ज़रूरत होती है वो उसकी कंसिस्टेंसी लिमिट हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे वो चार स्टेट में अटरबर्ग ने दिया था, स्वीडिश एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर इंजीनियर था, ठीक है, अटरबर्ग, जिसने 1911 में ये कंसिस्टेंसी लिमिट दिया था और उसी कंसिस्टेंसी लिमिट को अटरबर्ग लिमिट भी बोला जाता है, ठीक है। चलिए आगे कुछ पॉइंट देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे दिया है कि liquid limit क्या है, ठीक है। liquid limit को हम समझ लेते हैं कि liquid limit क्या है। liquid limit ये बोला है the water content at which, point यहाँ पर ध्यान से देखिए, the water content at which the soil change from liquid state to the plastic state is known as a liquid limit, ठीक है। यहाँ पे ये बोल रहा है कि किस वाटर का कितना कंटेंट रहे जिससे क्या कर रहा है कि लिक्विड स्टेट से वो प्लास्टिक स्टेट में कन्वर्ट हो रहा हो, उस वाटर कंटेंट को ही बोला जाता है liquid limit. देखो अगर जो सॉइल है ना मेरा लिक्विड फॉर्म में है ना, तो उसकी शियर स्ट्रेंथ ना के बराबर होती है, शियर स्ट्रेंथ होती नहीं है, ठीक है। शियर स्ट्रेंथ की अगर मैं बात करूँ ना, शियर स्ट्रेंथ, शियर स्ट्रेंथ का मतलब अगर एक एक्चुअली मैं स्टेट की बात करूँ तो लिक्विड जो होता है ना उसमें शियर बिल्कुल नहीं होता है, ठीक है। गैस में तो और नहीं होता है, लिक्विड में शियर बिल्कुल नहीं होता है। वही सॉलिड में आ जाते हैं तो सॉलिड में भी बहुत मतलब होते होंगे, क्योंकि आप सॉलिड मैकेनिक्स में पढ़ेंगे, structure mechanics strength of material में पढ़ा रहा हूँ तो उसमें स्ट्रेंथ तो आते ही हैं, शियर स्ट्रेंथ के बारे में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है, वहाँ पर आप देख सकते हैं, तो आपको शियर स्ट्रेंथ के बारे में भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब लिक्विड स्टेट से प्लास्टिक स्टेट में चेंज हो रहा है कितने वाटर कंटेंट पे, ठीक है, कितने वाटर कंटेंट पे लिक्विड स्टेट प्लास्टिक स्टेट में चेंज हो रहा है, तो उस वाटर कंटेंट को ही बोला जाता है liquid limit, ठीक है। आप इसके पीछे फिगर को देख सकते हैं कि ये आपका liquid limit था, ठीक है, और ये liquid limit इस वाटर कंटेंट पे, ये वाटर कंटेंट पे ये plastic limit चेंज हो रहा है, तो ये डब्ल्यू एल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, liquid limit को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, liquid limit को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। पॉइंट समझ में आ गया, liquid limit को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। वही यहीं पे पहले पूरे पॉइंट को समझा देता हूँ तो आपको, आपको आइडिया मिल जाएगा। प्लास्टिक स्टेट क्या है, ये प्लास्टिक स्टेट को, प्लास्टिक लिमिट को रिप्रेजेंट करता है कि जो plastic, the water content at which plastic state change into semi solid state, उसको बोला जाता है plastic limit. वही shrinkage limit की बात करूं तो ये shrinkage limit को बताता है कि the water content, the water content at which semi solid state change to the solid state is called as a shrinkage limit, ठीक है। उसके अनदर भी डेफिनेशन है जो मैं पॉइंट के यहाँ पर बताते जाता हूँ। देखिए liquid limit का अनदर एग्जांपल, अनदर डेफिनेशन क्या है, the water content at which soil start getting shear strength, मतलब shear strength gain करना स्टार्ट करता है जिस वाटर कंटेंट पे, उसको बोला जाता है liquid limit. ये पॉइंट को ध्यान में रखेंगे। Plastic limit भी मैंने अभी बता दी है। Plastic limit the water content at which the soil changes from plastic state to the semi solid state is known as a plastic limit, ठीक है। वो क्या कर देता है, सॉइल चेंज होता है प्लास्टिक स्टेट से सेमी सॉलिड स्टेट पे, जिस वाटर कंटेंट पे, उसको बोला जाता है plastic limit. अनदर डेफिनेशन क्या बोला है, it is define as the minimum water content at which a soil which just beginning to crumble when roll into a thread of approximately 3 mm in diameter। मतलब उतने वाटर कंटेंट में अगर उसको रोल किया जाए, ठीक है, रोल किया जाए, एक सिलेंडर फॉर्म में बनाया जाए, 3 mm तक क्रम्बल नहीं होता है, ठीक है। जस्ट मतलब क्रम्बल होना स्टार्ट करता है, रोल करते हैं जैसे थ्रेड जैसा बनाते हैं, तो वो लिमिट उसकी plastic limit बताएगी। जब मैं plastic limit को लेबोरेटरी टेस्ट उसका बताऊंगा plastic limit का, तो आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा। वैसे लिक्विड, liquid limit का भी मैं उसका आपको लेबोरेटरी टेस्ट बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट देख लेते हैं shrinkage limit को, ठीक है। यहाँ पर shrinkage limit को भी देख लेते हैं, shrinkage limit क्या है, ठीक है। तो shrinkage limit में क्या बोल रहा है, the water content at which the soil changes from semi solid state to the solid state is known as a shrinkage limit, उसको shrinkage limit बोलेंगे, ठीक है। जिस वाटर कंटेंट पे सॉइल चेंज हो रहा है सेमी सॉलिड से सॉलिड स्टेट में, उसी को बोला जाता है shrinkage limit. अनदर डेफिनेशन देख लो, यहाँ पर आपको अनदर डेफिनेशन भी दे, it is the maximum water content at which और रिडक्शन इन वाटर कंटेंट। ध्यान देना कि वाटर कंटेंट को अगर रिडक्ट कर रहे हैं मतलब कम कर रहे हैं, मैक्सिमम वाटर कंटेंट उससे थोड़ा सा भी कम हो रहा है ना, Will not cause a decrease in the volume of soil mass is called as a shrinkage limit. Point समझ में आएगा? फिगर से मैं आपको समझा देता हूँ। फिगर से ये कह रहा है ना, ये फिगर आपका है, फिगर ये बोला है कि देखो ये उसका मैक्सिमम वाटर कंटेंट है, मैक्सिमम वाटर कंटेंट इससे अगर कम कर रहे हो तो देखो वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है। यहाँ पे देखो वाटर कंटेंट यहाँ पे कम कर रहे हो, यहाँ से इधर जा रहे हो, कम कर रहे हो, ये मैक्सिमम है उसका वाटर कंटेंट, ये मैक्सिमम है, इसी को shrinkage limit बोलते हैं, ठीक है। इससे अगर कम कर रहे हो तो उसका वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है। देखो वॉल्यूम हर जगह पे सेम है, वॉल्यूम हर जगह पे सेम है, ठीक है, वॉल्यूम क्या है हर जगह पे सेम है, तो उस लिमिट को बोला जाता है, उस वाटर कंटेंट को बोला जाता है shrinkage limit. तो पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा आशा करता हूँ। अगर कोई पॉइंट नहीं समझ में आता है तो ये तो, अ, वीडियो फ्री ही है, आप इसको दोबारा भी देख सकते हैं, दोबारा देखिए, आपको दोबारा देखने में आशा करता हूँ समझ में आ जाएगा, ठीक है। फिर भी नहीं समझ में आता है तो कमेंट करके बोलें, ठीक है, कमेंट करके बोलिए, मैं उसके ऊपर आपको एक्सप्लेन करके फिर से समझा दूंगा, ठीक है। कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट करें, ठीक है, कमेंट करेंगे तभी मुझे आइडिया मिलेगा कि आपको कैसा लग रहा है वीडियो, कैसा नहीं लग रहा है, तो कमेंट ज़रूर करें। और वीडियो अच्छा लग रहा है तो बीच बीच में, बीच में एक बार लाइक कर दें, ठीक है, देखने के बाद लाइक कर दें। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और बेल आइकन पे क्लिक करके रख दें कि ताकि जैसे ही दूसरा वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। सो देखते रहिए और अपने दोस्तों को भी हेल्प करते रहिए। Thank you for watching this video.